Hello students, welcome to MOS classes. इस वीडियो में हम एट्थ क्लास मैथ एनसीईआरटी की जो नई बुक है उसके चैप्टर नंबर 11 की एक्सरसाइज 11.1 के सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे।
तो फर्स्ट क्वेश्चन में हमसे कहा गया है following are the car parking charges near a railway station up to. आपको यहाँ पर कार पार्किंग चार्जेस दिए गए हैं एक रेलवे स्टेशन के पास। देखिए किस तरीके से दिए गए हैं। फोर आवर्स तक अगर आप पार्क करते हैं गाड़ी को तो आपको सिक्सटी रुपीज यहाँ पर पार्किंग चार्ज देना पड़ता है। आठ घंटे तक, एट आवर्स तक अगर आप पार्किंग करते हैं अपनी कार की तो उसके लिए चार्ज है हंड्रेड रुपीज। बारह घंटे तक, ट्वेल्व आवर्स तक आपका पार्किंग चार्ज रहता है वन फोर्टी रुपीज। और चौबीस घंटे तक अगर आप कार पार्क करते हैं पार्किंग में तो आपको देने होते हैं वन हंड्रेड एट्टी रुपीज। उसके बाद हमसे पूछा गया है check if the parking charges are in direct proportion to the parking time. हमसे कहा गया है कि ये जो टाइम दिया हुआ है पार्किंग का और इसके साथ जो ये चार्ज दिए गए हैं, क्या ये Direct प्रोपोर्शन में है? पार्किंग चार्जेस की प्रपोर्शन चेक करनी है कि, कि वो Direct प्रोपोर्शन में है या नहीं, किसके साथ? पार्किंग टाइम के साथ। तो जो इस चैप्टर की बेसिक वीडियो थी स्टूडेंट्स, उसमें हमने आपको बताया था कि Direct प्रोपोर्शन में तब आपका ये डेटा होगा जब, जैसे कि यहाँ फोर आवर और सिक्सटी रुपीज है, जब इन दोनों का रेशो और इन दोनों का रेशो या बाकी जो भी डाटा दिया गया उनका रेशो अगर आपस में इक्वल आता है तब हम कहेंगे कि Direct प्रोपोर्शन में है, अदरवाइज नहीं। तो सबसे पहला डाटा क्या है, फोर आवर्स और रुपीज सिक्सटी। तो हम यहां पर क्या करेंगे, four upon sixty is equal to, अब देखिए इसको हम चेक करते हैं कि फोर और सिक्सटी का जो रेशियो है वो क्या बन रहा है। अगर हम इसको सोल्व करें तो फोर वन दा फोर, फोर फिफ्टीन दा सिक्सटी, क्या आंसर आया वन अपॉन फिफ्टीन। अगर बाकी के रेशियो भी सेम आते हैं, जैसे एट का हंड्रेड के साथ, ट्वेल्व का वन फोर्टी के साथ और ट्वेंटी फोर का वन एट्टी के साथ, अगर ये रेशियो भी वन अपॉन फिफ्टीन आए तब तो ये सारा डाटा क्या होगा, Direct प्रोपोर्शन में होगा, अदरवाइज नहीं। क्योंकि Direct प्रोपोर्शन का क्या मतलब है कि अगर इस चीज में बढ़ोतरी हो रही है तो सेम रेट के हिसाब से यहां भी बढ़ोतरी होनी चाहिए, इसका मतलब रेशो सेम आने चाहिए। अब हम चेक करते हैं एट का हंड्रेड के साथ, एट अपॉन हंड्रेड अगर आप करते हैं स्टूडेंट्स तो ये फोर से कटता है, four to the eight, four twenty five the hundred, यानी टू अपॉन ट्वेंटी फाइव। देखिए पहले दोनों के रेशो ही सेम नहीं आए, ये टू अपॉन ट्वेंटी फाइव है, ये वन अपॉन फिफ्टीन है। अगर ये रेशो सेम नहीं आए तो हम यहाँ सीधे सीधे आंसर लिख सकते हैं कि ये Direct प्रोपोर्शन नहीं है। लेकिन हमने आपको सारे रेशो चेक करके बताए हैं, लेकिन अगर दो रेशो भी सेम नहीं आते तो इस डाटा में आप सीधे सीधे लिख सकते हैं कि ये Direct प्रोपोर्शन नहीं होगा। इसके बाद का जो डाटा था स्टूडेंट्स वो था ट्वेल्व आवर्स और वन फोर्टी रुपीज का। तो ट्वेल्व अपॉन वन फोर्टी अगर आप करते हैं तो इसको हम डिवाइड करके दिखाते हैं आपको, टू सिक्स दा ट्वेल्व, टू सेवेंटी दा वन फोर्टी, और आगे डिवाइड करते हैं टू थ्री दा सिक्स और टू थर्टी फाइव दा सेवेंटी, बचा three upon thirty five, three upon thirty five. देखिए ये भी रेशो कोई मैच नहीं करी। इसके बाद लास्ट लेते हैं ट्वेंटी फोर और वन एटी, इसको अगर आप सोल्व करते हैं स्टूडेंट्स टू ट्वेल्व दा टू नाइनटी दा, टू सिक्स दा, टू फोर्टी फाइव दा, फिर ये थ्री से कटेगा, थ्री टू दा सिक्स और थ्री फिफ्टीन दा forty five, two upon fifteen आ गया। अगर आप ध्यान दें तो कहीं भी रेशो मैच नहीं कर रही है, और अगर रेशो मैच नहीं कर रही है तो इसमें ये Direct प्रोपोर्शन भी नहीं होगा। तो हम यहाँ पे सारी रेशोज लिख सकते हैं। हमने लिखा फोर अपॉन सिक्सटी, देखिए ये जो फोर अपॉन सिक्सटी था इसकी रेशो एट अपॉन हंड्रेड के साथ मैच नहीं कर रही है, और आगे ट्वेल्व अपॉन वन फोर्टी की रेशो भी डिफरेंट है और twenty four upon one eighty की रेशो भी डिफरेंट है, क्योंकि सबकी रेशो डिफरेंट आ रही है स्टूडेंट्स, यानी कि बढ़ तो रहे हैं। देखिए यहाँ पर ये फोर आर का एट आर हुआ, सिक्सटी का हंड्रेड रुपीज हुआ, एट का ट्वेल्व आर हुआ, हंड्रेड का वन फोर्टी रुपीज हुआ, ट्वेल्व आर का ट्वेंटी फोर आर हुआ और वन फोर्टी का वन एटी रुपीज। अगर आप ध्यान से देखें तो ये बढ़ रहा है। देखिए चार, जब चार घंटे था टाइम तो साठ रुपए था उसका चार्ज, ये बढ़ गया, आठ घंटे हो गया, चार्ज भी बढ़ गया, फिर से आर बढ़े, फिर चार्ज बढ़े, यहाँ पर भी आर बढ़े, चार्ज बढ़े, यानी जब आर बढ़ रहे हैं, नंबर ऑफ आर बढ़ रहे हैं, कार में पार्किंग का टाइम बढ़ रहा है तो उसका फीस यानी उसका चार्ज भी बढ़ रहा है, लेकिन वो सही रेशो में नहीं बढ़ रहा, यानी कभी ज्यादा बढ़ रहा है कभी कम बढ़ रहा है। लेकिन अगर Direct प्रोपोर्शन में होना है तो उसके लिए जिस हिसाब से ये बढ़ रहा है, जैसे ये फोर का डबल हुआ, फोर टू द एट, तो यहां भी सिक्सटी का डबल होना चाहिए था, जो इस केस में नहीं हुआ है। तो हम यहां कह सकते हैं therefore the parking charges are not in direct proportion to the parking time, यानी जिस रेट से ये जो नंबर ऑफ आवर बढ़ रहे थे उसी रेट से जो पार्किंग चार्ज है वो नहीं बढ़ रहे हैं, इसलिए ये जो गिवन डाटा है स्टूडेंट्स, ये डाटा Direct प्रोपोर्शन में नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर टू में हमसे कहा गया students, a mixture of paint is prepared by mixing one part of red pigments with eight parts of base, यानी कि हमें एक मिक्सचर बनाना है पेंट का, ठीक है, उसमें अगर एक पार्ट रेड पिगमेंट का मिक्स किया जाता है तो उसके साथ आठ पार्ट बेस के मिक्स किए जाते हैं। यानी कि ऐसा मिक्सचर है कि एक पार्ट, यानी फॉर एग्जांपल हम ले लेते हैं कि अगर एक ग्राम रेड पिगमेंट है तो आठ ग्राम बेस है, तो एक पार्ट अगर रेड पिगमेंट का होगा तो आठ पार्ट्स बेस के होंगे। In the following table find the parts of base that need to be added. हमें एक टेबल भी गिवन है, यहां पर ध्यान से देखिएगा कि पार्ट्स ऑफ रेड पिगमेंट हमें अलग-अलग गिवन है, one, four, seven, twelve, twenty, और पार्ट ऑफ बेस हमें एक बार गिवन है एट, और बाकी के जो पार्ट ऑफ बेस है वो हमें निकालना है। इसका मतलब जब एक रेड पिगमेंट यूज करते हैं तो उसके साथ आठ पार्ट आप बेस यूज करते हैं, और अगर आप चार पार्ट रेड पिगमेंट यूज करेंगे तो उसके साथ कितना पार्ट बेस होगा, सेवन पार्ट्स जब आप रेड पिगमेंट इस्तेमाल करेंगे तो उसके साथ कितना पार्ट ऑफ बेस होगा, जब आप twelve parts of red pigment use करेंगे उसके साथ का पार्ट ऑफ बेस भी हमें निकालना है, और फाइनली जब आप twenty parts of red pigment use करते हैं तो उसके साथ कितना पार्ट्स ऑफ बेस चाहिए ये हमें कैलकुलेट करना है।
तो सबसे पहले तो ध्यान दीजिए कि अगर एक पार्ट रेड पिगमेंट है तो उसके साथ आठ पार्ट बेस है। अगर रेड पिगमेंट बढ़कर चार हो जाते हैं स्टूडेंट्स तो यहाँ पर पार्ट ऑफ़ बेस भी बढ़ जाएँगे। ऐसे ही जैसे जैसे ये रेड पिगमेंट के पार्ट बढ़ते जाएँगे, वैसे वैसे पार्ट ऑफ़ बेस भी बढ़ता जाएगा, क्योंकि एक पार्ट के साथ रेड एक पार्ट रेड पिगमेंट के साथ अगर आठ पार्ट ऑफ़ बेस है तो अगर इसकी क्वांटिटी बढ़ेगी तो ये क्वांटिटी भी बढ़ेगी। आपने रेड पिगमेंट बढ़ाए एक रेड पिगमेंट के साथ आठ तो चार के साथ कितना होगा, वो भी बढ़ेगा। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये एक Direct प्रोपोर्शन है। तो सबसे पहले आपको यही चेक करना होता है स्टूडेंट्स कि ये Direct प्रोपोर्शन है या Inverse प्रोपोर्शन है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एक चीज़ बढ़ेगी तो दूसरी चीज़ भी बढ़ेगी तो ये Direct प्रोपोर्शन होगा। अब हम इसको देखते हैं कैसे सोल्व करना है। देखिए, जैसे ही आपको पता चलता है कि ये Direct प्रोपोर्शन है तो उसके बाद हमारे लिए बहुत सिंपल हो जाएगा काम, क्योंकि हमने आपको इसके बेसिक वीडियो में भी बता रखा है कि Direct प्रोपोर्शन का फॉर्मूला होता है x one upon y one is equal to x two upon y two. देखिए, यहाँ पर जो वैल्यू गिवन होती है, जैसे कि रेड पिगमेंट के पार्ट की वैल्यू वन है और पार्ट ऑफ़ बेस एट है तो इसको आप हमेशा x1 और y1 ले सकते हैं, क्योंकि एक वैल्यू कम से कम ऐसी होनी चाहिए जो पूरी तरह से गिवन हो। तो x1 y1 जो ये फॉर्मूले में है, इसकी पूरी वैल्यू यहाँ गिवन है। उसके बाद दूसरे नंबर पे x2 है और y2 हमें पता करना है। ये वैल्यूज़ y के लिए है, ये ऊपर वाली वैल्यूज़ x के लिए है। तो फॉर्मूला लगाया x1 one upon y one is equal to x two upon y two. X one की जगह यहाँ है वन तो फॉर्मूले में x1 की जगह क्या आ जाएगा? वन। उसके बाद y1 की जगह क्या है एट तो यहाँ y1 की जगह एट फिर इक्वल टू का साइन आया इस फॉर्मूले से हमने लिया is equal to x two. X two क्या होगा? इससे नेक्स्ट वैल्यू जो ये है फोर, ये x2 की जगह फोर, और ये वैल्यू हमें पता करनी थी y2, ये हमने एज it is रखी। अब अगर हमें y2 चाहिए स्टूडेंट्स तो ये y2 cross multiply होकर यहाँ वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, और y2 into one क्या होगा? y2, ये y2 इधर आके क्रॉस मल्टीप्लाई हुआ और इधर y2 बन गया, is equal to का साइन। ये वाला एट क्रॉस मल्टीप्लाई होकर इधर आकर फोर के साथ मल्टीप्लाई होगा, फोर इंटू एट, तो y2 की वैल्यू क्या आ जाएगी? फोर इंटू एट यानी थर्टी टू। यानी जब आप four parts of red pigment use करते हैं तो उसके पास, उसके साथ आपको जो पार्ट ऑफ़ बेस यूज़ करना होगा वो कितना होगा? Thirty two. अगर आप थोड़ा सा ध्यान दें तो ये जो हमारा आंसर आया है इसको आप एक और तरीके से भी चेक कर सकते हैं। ये तो एक कंसेप्ट है जैसे आपने लिखना है, लेकिन आप ऐसे भी देख सकते हैं कि रेशो भी सेम है या नहीं। देखिए, अगर रेड पिगमेंट पार्ट वन से फोर गया तो ये फोर टाइम्स बढ़ा, तो ध्यान से देखिए पार्ट ऑफ़ बेस भी eight into four, four times ही बढ़ा। तो सिर्फ़ बढ़ना ही काफ़ी नहीं होता, उनकी रेशो भी सेम होनी चाहिए। यहाँ पर ये फोर टाइम्स बढ़ा तो यहाँ पर ये भी फोर टाइम्स ही बढ़ा, one into four four, eight into four thirty two.
इसके बाद x1 y1 की वैल्यू हम इसी को यूज कर लेते हैं और इस बार x2 क्या हो जाएगा 7 और y2 हमें इस बार ये वाला निकालना है। तो देखिए फिर से वही फॉर्मूला हमने यूज किया, x1 की जगह 1 यूज किया और y, y1 की जगह यहाँ पर स्टूडेंट्स ये y1 आएगा, x1 upon y1, y1 की जगह 8। देखिए आप x1 और y1 को अपनी मर्जी से अब यूज कर सकते हैं। जब हमने पहला केस किया था तो हमारे पास सिर्फ ये वैल्यू गिवन थी, तो x1 और y1 के लिए एक ही ऑप्शन था। अब आपके पास दो ऑप्शन है, आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको भी। तो हमने इसको इस्तेमाल कर लिया, ये हमारे लिए छोटी वैल्यू रहेगी, इजीली हो जाएगा कैलकुलेशन हमारा। तो x1 और y1 की जगह 1 और 8 यूज किया, इक्वल टू इस बार x2 की जगह क्या रखा 7, और y2 हमें इस बार ये वाली वैल्यू निकालनी है। Y2 इधर क्रॉस मल्टीप्लाई हुआ 1 के साथ, तो y2 into y, y2 into 1 क्या हो जाएगा, ये y2 इधर आ गया इस साइड में, इक्वल टू 8 इस साइड आके 7 के साथ क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया, सेवन एट द फिफ्टी सिक्स, तो y2 की वैल्यू 56। देखिए अगर ये 1 से 7 पहुंचा यानी कि 1 7 टाइम्स बढ़ा, तो 8 भी कितना टाइम्स बढ़ा 56, और यही हमारा आंसर है यहाँ पर 56। यानी एक चीज जिस रेशो में बढ़ रही है उसी रेशो में आपकी दूसरी चीज भी बढ़ रही है। अब इसके बाद हम x one y one is equal to x two y two का फॉर्मूला आगे फिर लगाएंगे, क्योंकि अभी दो वैल्यूज और निकालनी है। तो x1 और y1 इस बार भी हमने 1 और 8 ही लिया, इक्वल टू इस बार x2 हमने क्या लिया 12, और ये वाला y2 हमें इस बार निकालना है। ये y2, y2 देखिए यहाँ पर कोई वैल्यू आप ऐसे मत सोचिएगा कि y2 कोई कंपलसरी है, आप इनको अलग अलग भी लिख सकते हैं, y1, y2, y3, y4 लिखने का एक मेथड है। हम सब जगह ये जो हमें निकालना है उसको y2 के साथ इंडिकेट करके दिखा रहे हैं बस आपको, ठीक है। तो ये one upon eight x one और वाई वन की वैल्यू आ गई, is equal to यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक्स टू की वैल्यू क्या है 12 और वाई टू हमें निकालना है। ये वाई टू इधर आके 1 के साथ क्रॉस मल्टीप्लाई हुआ, वाई टू इंटू वन, देखिए यहाँ वाई टू आ गया, ये 8 इधर आके 12 के साथ मल्टीप्लाई हुआ, क्रॉस मल्टीप्लाई, ट्वेल्व एट था नाइनटी सिक्स। तो जब आपका पार्ट ऑफ रेड पिगमेंट 12 होता है, जो यहाँ पर हमने 12 यूज किया, तो आपका वाई टू यानी कि आपका पार्ट ऑफ बेस कितना आता है स्टूडेंट्स 96। इसके बाद लास्ट देखते हैं, इस बार भी आपने जो निकालना है वो Direct प्रोपोर्शन से ही निकलना है। तो x one upon y one is equal to x two upon y two. तो एक्स वन और वाई वन तो हम बार बार एक ही चीज ले रहे हैं, वन अपॉन एट, जिससे हमारी कैलकुलेशन इजी हो रही है। आप एक्स वन वाई वन की जगह ये वैल्यूज भी अब यूज कर सकते हैं। हमने इसी को एक्स वन वाई वन मान के पूरा क्वेश्चन सोल्व करके आपको दिखाया है। X one upon y one, one upon eight is equal to x two क्या है इस बार 20, और इस बार वाई टू ये वाली वैल्यू हमें निकालनी है। यानी जब पार्ट ऑफ रेड पिगमेंट 20 होते हैं तो पार्ट ऑफ बेस कितना होता है, ये वाई टू इधर आके 1 के साथ मल्टीप्लाई हुआ, ये वाई टू बन गया, 8 इस साइड आके 20 के साथ क्रॉस मल्टीप्लाई हुआ, ये आ गया 160। यानी जब पार्ट ऑफ रेड पिगमेंट 20 होते हैं स्टूडेंट्स तो पार्ट ऑफ बेस कितना इस्तेमाल होता है, पार्ट ऑफ बेस इस्तेमाल होता है 160। तो थर्ड क्वेश्चन में हमसे कहा गया है in question 2 above if one part of a red pigment requires 75 milliliter of base How much red pigment should we mix with 1800 millilitre of base. Second question में स्टूडेंट्स, इसी एक्सरसाइज के सेकंड क्वेश्चन में हमें दो चीजें गिवन थी, पार्ट्स ऑफ रेड पिगमेंट और पार्ट्स ऑफ बेस, कि अगर हम रेड पिगमेंट की इतनी क्वांटिटी यूज करते हैं तो उसके साथ हमें पार्ट ऑफ बेस की कितनी क्वांटिटी यूज करनी होगी। तो यहाँ पर हमसे कहा गया कि उसी क्वेश्चन में से देखिए पार्ट ऑफ रेड पिगमेंट और पार्ट ऑफ बेस तो उसी क्वेश्चन से लिया गया है, लेकिन उसके डाटा में थोड़ा सा यहाँ चेंज किया गया है। ये कह रहे हैं कि अगर one part of red pigment अगर आप यूज करते हैं तो उसके साथ जरूरत होती है, रिक्वायर्स मतलब जरूरत, तो one part of red pigment के साथ जरूरत होती है 75 मिलीलीटर ऑफ बेस की, ठीक है। तो रेड पिगमेंट का पार्ट कितना है 1, और उसके साथ कितने बेस की जरूरत है 75 मिलीलीटर की। उसके बाद वो कहते हैं how much red pigment should we mix, कि हमें कितना रेड पिगमेंट यूज करना चाहिए मिक्स करने के लिए विद 1800 यानी 1800 मिलीलीटर ऑफ बेस, यानी कि अगर एक पार्ट रेड पिगमेंट का था तो 75 मिलीलीटर पार्ट बेस का है, अगर 1800 मिलीलीटर बेस यूज किया जा रहा है तो उसके साथ कितना पार्ट रेड पिगमेंट का यूज होगा ये हमें बताना है। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं कि प्रपोर्शन कौन सा है। देखिए स्टूडेंट्स, जब पार्ट ऑफ रेड पिगमेंट 1 था तो बेस कितना मिलीलीटर था 75 मिलीलीटर। अगर बेस 75 मिलीलीटर से बढ़कर 1800 मिलीलीटर हो गया है तो इट मींस इसका रेड पिगमेंट का पार्ट भी बढ़ेगा। जब दोनों ही चीजें बढ़ रही हैं तो हम कहेंगे ये क्या है, ये Direct प्रोपोर्शन है। तो Direct प्रोपोर्शन का क्या फॉर्मूला होता है students, X one upon Y one is equal to X two upon Y two. तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा एक्स वन यहाँ पर 1 है और वाई वन क्या है 75। एक्स टू जो चीज हमें निकालनी है यहाँ पर, क्योंकि ये ऊपर वाले पार्ट में हम इसको एक्स की वैल्यूज मान के चलते हैं और नीचे वाले को वाई, तो यहाँ हम इसको नाम दे रहे हैं एक्स टू। ये एक्स वन है, ये एक्स टू है, ये वाई वन है, ये वाई टू है। तो X one upon Y one, ये एक्स वन, ये Y one is equal to X two upon Y two, ये एक्स टू, ये वाई टू। तो एक्स वन की जगह हम रखते हैं यहाँ पर स्टूडेंट्स 1, ये एक्स वन की वैल्यू आ गई, देखिए वाई वन की वैल्यू 75 इसके अपॉन में आ गई, is equal to X two की वैल्यू ये हमें फाइंड आउट करनी है, और वाई टू की वैल्यू यहाँ पर आ गई 1800। अब हमें क्योंकि एक्स टू की वैल्यू चाहिए, एक्स टू को हम यहाँ ऐसे ही रखते हैं, 1800 यहाँ आकर इस 1 के साथ क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो 1800 जब यहाँ आएगा क्रॉस मल्टीप्लाई के लिए तो 1800 इंटू वन क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, 1800 यानी 1800, 75 यहाँ अपॉन में ही है। अब हम इसको कैलकुलेट करेंगे कि किस तरीके से डिवाइड होगा। देखिए एक्स टू हमने एज इट इज यहाँ रखा 1800 अपॉन 75। अब देखते हैं इसकी कैलकुलेशन कैसे होती है। अगर हम इसको 5 से डिवाइड करना चाहे, दोनों नंबर्स को 5 से काटना चाहे तो काट सकते हैं यहाँ पर। देखिए 5 वन दा 5, 7 में से 5 गया 2, 5 5 दा 25, क्योंकि देखिए जब हमने 5 वन दा 5 किया तो 7 में से 5 गया 2, 2 और 5 कितना हुआ 25, तो 5 5 दा 25। अब इस न्यूमरेटर को भी 5 से डिवाइड करते हैं, 5 3 दा 15, 18 में से 15 गया 3, 3 एंड 0 30, तो 5 6 दा 30, बचा ये वाला 0, ये 360 आ गया स्टूडेंट्स। अब इसको आगे हम 5 से काटते हैं, 5 3 दा 15, उसके बाद 5 7 दा 35, 36 में से 35 गया 1, 1 एंड 0 10, यहां पर हो जाएगा 5 2 दा 10। अब हम 72 को 3 से डिवाइड करते हैं स्टूडेंट्स। देखिए 3 1 दा 3, 3 2 दा 6, 7 में से 6 गया 1, 1 एंड 2 12, तो ये कटा किससे कटेगा, 4 से, 3 4 दा 12, हमने 3 1 दा 3, 3 से काटा और 3 2 दा 6 बचा 1, 1 और 2 12, 3 4 दा 12, दोनों नंबर्स को आपने सेम डिजिट से काटना होता है। देखिए जब हमने 72 को 3 से काटा तो हमें क्या मिल गया, 24। तो यहां पर x2 की वैल्यू कितनी आ गई है, 24। इसका मतलब ये हुआ स्टूडेंट्स कि जब पार्ट ऑफ बेस 1800 मिलीलीटर इस्तेमाल हो रहा है तो पार्ट ऑफ रेड पिगमेंट कितना इस्तेमाल होगा, यही तो x2 था, और x2 की वैल्यू कितनी आ गई, 24। तो फाइनली स्टूडेंट्स हम ये कह सकते हैं कि 24 parts of red pigment requires with 1800 millilitre of base, यानी कि 24 पार्ट रेड पिगमेंट की जरूरत होती है अगर 1800 मिलीलीटर ऑफ बेस के साथ उसे मिक्स करना है तो। तो फोर्थ क्वेश्चन में हमसे कहा गया है a machine in a soft drink factory fills 840 bottles in 6 hours. How many bottles will it fill in 5 hours? देखिए वो हमसे कह रहे हैं कि एक मशीन है किसी सॉफ्ट ड्रिंक फैक्ट्री में जो फिल कर देती है यानी भर देती है 840 बोटल्स को कितनी देर में, 6 आवर्स में, 6 घंटे में 840 बोतल भर देती है एक मशीन सॉफ्ट ड्रिंक की किसी फैक्ट्री में। How many bottles will it fill in 5 hours? अगर 6 घंटे की बजाय 6 आवर्स की बजाय अगर वो मशीन 5 आवर्स काम करे तो 5 आवर्स में कितनी बोटल्स भर सकती हैं। देखिए यहां हम टेबल के रूप में इस डाटा को शो करते हैं। टाइम हमें दिया गया आवर्स में, तो टाइम इन आवर्स और नंबर ऑफ बोटल्स। हमसे कहा गया कि 6 आवर्स काम करती है मशीन तो 840 बोटल्स फिल कर देती है। अगर वो मशीन 6 आवर्स की जगह 5 आवर्स काम करे तो कितनी बोतल फिल करेंगी। देखिए ये x1 होगा, ये y1, ये x2 होगा और ये y2। बहुत सिंपल सी चीज है कि यहाँ सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि Direct प्रोपोर्शन है और अगर या Inverse प्रोपोर्शन है। अगर ये Direct प्रोपोर्शन है तो Direct प्रोपोर्शन का फॉर्मूला लग जाएगा। देखिए अगर 6 घंटे मशीन काम करती है तो 840 बोतल फिल करती है। अगर टाइम कम हुआ, 6 से 5 घंटे हुआ, 6 आवर्स की बजाय 5 आवर्स हुआ, तो ऑब्वियस सी बात है कि नंबर ऑफ बोटल्स भी कम होगी। जब एक चीज में कमी आने की वजह से दूसरी चीज में भी कमी आ रही है तो इसका मतलब ये कौन सा प्रोपोर्शन हुआ स्टूडेंट्स, ये हुआ Direct प्रोपोर्शन। तो Direct प्रोपोर्शन का क्या फॉर्मूला होता है, x one upon y one is equal to x two upon y two. X one की जगह 6 आएगा, वाई वन की जगह 840 is equal to यहाँ पर x2 की जगह ये क्या आ जाएगा, ये 5 और y2 की जगह ये y2 क्योंकि y2 की वैल्यू तो फाइंड आउट करनी है। अब हमें क्या चाहिए स्टूडेंट्स, y2, ये y2 इस तरफ आके क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा। देखिए ये y2 cross multiply हुआ और इस तरफ न्यूमरेटर में आ गया ऊपर यहाँ पर, और ये पूरा पार्ट इस साइड आ जाएगा। ये 5 ऑलरेडी अपनी जगह पर है, 840 जब क्रॉस मल्टीप्लाई होकर राइट साइड में आएगा तो यहाँ डिवीजन में था, यहाँ पर मल्टीप्लाई में आ गया, और ये 6 जब क्रॉस मल्टीप्लाई होकर इस साइड आएगा तो 6 यहाँ मल्टीप्लाई में था, यहाँ डिवाइड में आ गया। ठीक है, अब इसकी कैलकुलेशन देखते हैं। इसको आप कैलकुलेट करें तो 6 से सीधे सीधे काट सकते हैं, सिक्स वन द सिक्स, और उसके बाद देखिए सिक्स वन द सिक्स, एट में से सिक्स गया two, two and four twenty four, six four the twenty four, और लास्ट में क्या बचा जीरो, यानी कि आपके पास क्या बचा 5, ये as it is multiply by 140। अब 140 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 700, तो ये y2 की वैल्यू आ गई है 700। यानी कि स्टूडेंट्स अगर 5 आवर्स वो मशीन काम करती है तो उसमें जो बोटल्स फिल की जा सकती हैं वो कितनी होंगी, वो होंगी 700 बोटल्स। यानी कि अगर टाइम ऑफ टाइम अगर कम हुआ है आवर्स में तो नंबर ऑफ बोटल्स भी जो पहले 840 थे वो कम होकर 700 रह गए हैं। तो यहाँ पर हम फाइनली लिख सकते हैं 700 bottles can be filled in 5 hours, कि 5 घंटे अगर मशीन काम करती है तो 5 आवर्स में 700 बोटल्स फिल की जा सकती है। फिफ्थ क्वेश्चन में हमसे कहा गया है a photograph of a bacteria enlarged 50,000 times attains a length of 5 centimetre as shown in the diagram. यानी एक बैक्टीरिया, बैक्टीरिया एक बहुत छोटी चीज होती है, बहुत स्मॉल होता है उसका साइज, उसका जो साइज है वो 50,000 टाइम्स बढ़ाकर उसका एक फोटोग्राफ आपको यहाँ दिखाया गया है। और 50,000 टाइम्स बैक्टीरिया के साइज को बड़ा किया गया, तब जाकर उसका जो फोटोग्राफ था वो आपको कितना दिख रहा है, 5 सेंटीमीटर। ठीक है, उसके बाद हमसे दो क्वेश्चन पूछे गए students, what is the actual length of the bacteria. एक तो हमें एक्चुअल लेंथ बतानी है, ये जो आप देख रहे हैं ये तो उसका फोटोग्राफ वो वाला है जो 50,000 टाइम बड़ा करके दिखाया गया है, उसकी एक्चुअल लेंथ पता करनी है हमें एक तो। और उसके बाद उन्होंने कहा है if the photograph is enlarge 20,000 times only what would be its enlarge length. यानी कि अगर इसका फोटोग्राफ 50,000 टाइम्स की बजाय अगर सिर्फ 20,000 टाइम्स ही बड़ा किया जाता तो इसकी एनलार्ज लेंथ क्या होती। देखिए जब 50,000 टाइम बढ़ाया गया तो एनलार्ज लेंथ क्या थी, 5 सेंटीमीटर, तो 20,000 जब बढ़ाया जाएगा तब एनलार्ज लेंथ क्या होगी वो हमें बतानी है। तो सबसे पहले तो इसका एक्चुअल लेंथ पता करना है कि बैक्टीरिया का एक्चुअल लेंथ क्या था। तो सबसे पहले हमने किया कि let actual length of bacteria be x centimetre. हमने एक्चुअल लेंथ ऑफ बैक्टीरिया को मान लिया स्टूडेंट्स कि वो एक्स सेंटीमीटर है।
अब देखिए, ये उसकी एक्चुअल लेंथ है और उसको कितना टाइम्स, कितना गुना उसको बड़ा किया गया था, फिफ्टी थाउजेंड टाइम। तो जो एक्चुअल लेंथ थी उसको मल्टीप्लाई कर दिया जाए अगर फिफ्टी थाउजेंड के साथ, तो इसकी एग्जैक्ट लेंथ जो एनलार्ज लेंथ होती है वो कितनी बन जाती है, फाइव सेंटीमीटर। तो जो ओरिजिनल साइज है वो जितना गुना, जितना टाइम्स उसको बढ़ाया गया फिफ्टी थाउजेंड टाइम्स, उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, is equal to जो एनलार्ज लेंथ है, जो ये आप देख रहे हैं ये उसका बड़ा फोटोग्राफ है, जिसका साइज कितना दिया हुआ है फिफ्टी फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, अब हमें तो एक्स चाहिए, एक्स यानी कि एक्चुअल लेंथ, एक्स को इधर रखेंगे, फिफ्टी थाउजेंड यहाँ मल्टीप्लाई में इस साइड आके डिवीजन में आ जाएगा। अब देखिए इसकी कैलकुलेशन करते हैं, फाइव वन द फाइव और ये भी कटेगा फाइव वन द फाइव, आगे कितनी जीरो है, चार जीरो, तो ये बचा नीचे टेन थाउजेंड, तो ये हुआ वन अपॉन टेन थाउजेंड। क्या हम टेन थाउजेंड को ऐसे लिख सकते हैं? बिल्कुल, क्योंकि टेन थाउजेंड का मतलब है टेन की पावर फोर, यानी टेन को चार बार टेन से ही मल्टीप्लाई कर दो तो टेन थाउजेंड आता है, तो इसको हमने लिखा टेन की पावर फोर। अब इस ten to the power four को अगर हम ऊपर ले जाते हैं स्टूडेंट्स, तो हमारे पास इसका आंसर बनता है ten to the power minus four. हमने एक्सपोनेंट एंड पावर चैप्टर में आपको यह समझाया था कि जब आप रेसिप्रोकल करते हैं तो जो पावर होती है वो पावर का साइन बदल जाता है। अगर ये पावर अपॉन में है और ये पॉजिटिव है तो ऊपर जाके ये नेगेटिव हो जाएगी। तो ऊपर आकर क्या हो गया, ten to the power minus four centimetre. तो ये उस बैक्टीरिया की एक्स क्या है, बैक्टीरिया का जो एक्चुअल लेंथ है, एक्स यानी बैक्टीरिया का रियल साइज क्या था, तो वो था ten to the power minus four centimetre. ये उसकी एक्चुअल लेंथ थी स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से हमने इसका पहला पार्ट सोल्व कर लिया है कि एक्चुअल लेंथ है ten to the power minus four centimetre. जब इसको फिफ्टी थाउजेंड टाइम्स बड़ा करके दिखाया जाता है तब ये बन जाता है फाइव सेंटीमीटर। तो ये इसकी एक्चुअल लेंथ आपको यहां पर मिल गई। अब इसके बाद स्टूडेंट्स हमसे कहा गया है कि अगर आप ये लेंथ फिफ्टी थाउजेंड टाइम्स की बजाय ट्वेंटी थाउजेंड टाइम्स ही बढ़ाते हैं तब आपको एनलार्ज लेंथ कितनी मिलेगी। ठीक है, तो यहां पर हमने इसको एक टेबल के थ्रू दिखाया है। देखिए, जब एनलार्ज फोटोग्राफ यानी फोटोग्राफ को कितना बड़ा किया गया, फिफ्टी थाउजेंड टाइम, जब फिफ्टी थाउजेंड टाइम बड़ा किया जाता है तब हमें फोटो मिलती है फाइव सेंटीमीटर लेंथ की। ठीक है, एनलार्ज लेंथ इन सेंटीमीटर पांच सेंटीमीटर हो जाता है अगर एक्चुअल फोटोग्राफ को फिफ्टी थाउजेंड टाइम बड़ा किया जाता है। और अब वो हमसे कह रहे हैं कि फिफ्टी थाउजेंड के बजाय ट्वेंटी थाउजेंड टाइम बड़ा करना है तो एनलार्ज लेंथ क्या रहेगी। सीधी सी बात है स्टूडेंट्स कि अगर यहाँ पर ये वाली वैल्यू कम हो रही है, यानी आप बड़ा ही कम कर रहे हैं, एनलार्ज ही कम कर रहे हैं, तो फोटो की जो नई लेंथ आएगी वो भी कम होगी। एक चीज अगर कम हो रही है और उसके अकॉर्डिंग दूसरी चीज में भी कमी आ रही है तो ये होगा स्टूडेंट्स Direct प्रोपोर्शन। तो यहाँ पर हम Direct प्रोपोर्शन का फॉर्मूला यूज करेंगे, X one upon Y one is equal to X two upon Y two. X one की जगह ये फाइव आ जाएगा और वाई वन की जगह ये फिफ्टी थाउजेंड, एक्स टू की जगह ये एक्स टू ही आएगा, ये तो हमें निकालना है, और वाई टू की जगह ट्वेंटी थाउजेंड। अब हमें किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, एक्स टू की। एक्स टू यानी वो वाली लेंथ जो इस फोटोग्राफ को ट्वेंटी थाउजेंड टाइम बड़ा करने पर हमें मिलेगी। ठीक है, तो ये ट्वेंटी थाउज़ेंड यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा फाइव के साथ, ठीक है। तो एक्स टू तो इधर का इधर ही रहा, ट्वेंटी थाउज़ेंड इधर आ गया। अब हम देखते हैं कैलकुलेशन कैसे होगी। देखिए चार जीरो ये ऊपर है, चार जीरो ये नीचे है, ये आपस में कट जाएँगी। अब ये five one the five, five one the five, ये फाइव से फाइव भी कैंसिल आउट हो गया। अब बचा क्या सिर्फ टू। यहाँ पर हमें एक्स टू की वैल्यू क्या मिल गई है स्टूडेंट्स, टू। तो जो एनलार्ज लेंथ है वो हमें कि-, कितनी मिली, टू सेंटीमीटर। यानी कि अगर आप फोटोग्राफ को जो बैक्टीरिया का ओरिजिनल साइज था उसको अगर सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड टाइम्स बड़ा करते हैं तो जो एनलार्ज लेंथ जो आपको फोटोग्राफ उसके बाद मिलता है उसकी लेंथ कितनी मिलेगी, टू सेंटीमीटर। तो सिक्स क्वेश्चन में हमसे कहा गया है in a model of a ship the mast is nine centimetre high while the mast of the actual ship is 12 meter high. If the length of the ship is 28 meter, how long is the model ship? देखिए यहाँ पर आपको ये समझना होगा कि क्या कहना चाह रहे हैं। In a model of a ship, एक मॉडल है शिप का, शिप बहुत बड़ा होता है लेकिन उसका मॉडल छोटा है। The mast is 9 centimetre high. देखिए जो शिप होते हैं उन पर मास्ट, देखिए ये इस तरीके से एक फ्लैग टाइप ये लटकाया जाता है जिसके साथ ये पोल होता है, इसे मास्ट कहते हैं। जो आपका मॉडल है स्टूडेंट्स वो उसके अंदर जो मास्ट है वो पोल 9 सेंटीमीटर हाई है। तो ये देखिए 9 सेंटीमीटर हाई है। While the mast of the actual ship is 12 metre high, लेकिन जो एक्चुअल में शिप है उसका जो मास्ट है, उसका जो ये पोल है जिससे कपड़ा टांगा जाता है, जिससे फ्लैग टाइप ये जो आप देख रहे हैं इसको टांगने के लिए जो पोल लगता है इसे मास्ट कहते हैं। एक्चुअल शिप में ये 12 मीटर है, मॉडल में 9 सेंटीमीटर, एक्चुअल में 12 मीटर। ठीक है, एक तो ये इंफॉर्मेशन गिवन हो गई। उसके बाद if the length of the ship is 28 metre, और यहां से कहा गया कि जो एक्चुअल लेंथ है, बड़ा जो ओरिजिनल शिप है उसकी, उसकी जो लेंथ है वो 28 मीटर है। How long is the model ship, तो इस मॉडल शिप की जो लेंथ है वो हमें पता करनी है। ठीक है, अब देखिए हमने इस टेबल के थ्रू आपको ये क्वेश्चन सोल्व करवाया है। लेंथ ऑफ मॉडल अगर हमें 9 सेंटीमीटर गिवन है तो ओरिजिनल में एक्चुअल में उसकी लेंथ कितनी है, 12 मीटर। एक्चुअल लेंथ मीटर में है, लेंथ और जो मॉडल की लेंथ है वो सेंटीमीटर में है। तो जो मास्ट की हमें लेंथ दे रखी थी मॉडल में वो 9 सेंटीमीटर थी और एक्चुअल में लेंथ कितनी थी, 12 मीटर। अब हमसे कहा गया कि जो एक्चुअल लेंथ है उस शिप की, इस शिप की एक्चुअल लेंथ 28 मीटर है, तो इसी को अब हमें मॉडल की लेंथ में पता करना है। ठीक है, अब देखिए यहां पर हमें इस एक्स टू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। जब यहां पर एक्चुअल लेंथ 12 मीटर थी तो मॉडल में लेंथ थी 9 सेंटीमीटर, तो जब यहां पर ये लेंथ बढ़ गई 12 मीटर से कितनी हो गई 28 मीटर, तो यहां भी ये लेंथ बढ़ जाएगी। इसका मतलब ये क्या है, ये Direct प्रोपोर्शन है स्टूडेंट्स। तो हम Direct प्रोपोर्शन का यहाँ पे फॉर्मूला यूज करेंगे, X one upon Y one is equal to X two upon में वाई टू। एक्स वन की वैल्यू ये नाइन आ गई यहाँ पर, एक्स और वाई वन की वैल्यू ये ट्वेल्व आ गई, is equal to as it is. X two हमें ये फाइंड आउट करना है तो ये X two as it is रहेगा, वाई टू यहाँ पर गिवन है ट्वेंटी एट। अब हमें एक्स टू निकालना है, यानी कि जब एक्चुअल लेंथ उस शिप की अट्ठाईस मीटर है तो मॉडल में उसकी लेंथ कितनी होगी, तो ये एक्स टू हमें निकालना है तो इसको हम यहाँ एज इट इज रखते हैं। ये ट्वेंटी एट यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा नाइन के साथ, तो ये ट्वेंटी एट इधर न्यूमरेटर में आ गया, नाइन के साथ मल्टीप्लाई में, अपॉन में ट्वेल्व एज इट इज है। अब देखते हैं इसकी कैलकुलेशन कैसे होगी। देखिए हम थ्री से इसको डिवाइड कर सकते हैं, थ्री थ्री दा नाइन और थ्री फोर दा ट्वेल्व। अब फोर वन दा फोर और फोर सेवन दा ट्वेंटी एट, नीचे तो सिर्फ वन रह गया, और ऊपर देखिए seven multiply by three, seven three दा ट्वेंटी वन, तो एक्स टू की वैल्यू आ गई ट्वेंटी वन। इसका मतलब यह हुआ स्टूडेंट्स कि जब एक्चुअल शिप की लेंथ अगर ट्वेंटी एट मीटर है तो मॉडल शिप जो बनाया गया उसकी लेंथ कितनी रहेगी, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। तो यहां हमने फाइनल आंसर लिखा है आपके लिए, the length of the model ship is twenty one centimetre. तो सेवेंथ क्वेश्चन में हमसे कहा गया है suppose two KG of sugar contains nine into ten to the power six crystals. अगर हम टू केजी शुगर लेते हैं तो उसमें नंबर ऑफ क्रिस्टल्स है nine into ten to the power six. Crystals का मतलब है यहाँ दाने, ठीक है, जैसे चीनी के दाने होते हैं। How many sugar crystals are there in, अब हमें बताना है कि कितने नंबर ऑफ क्रिस्टल्स होंगे। फर्स्ट पार्ट, अगर हम शुगर लेते हैं फाइव केजी ऑफ शुगर, और सेकंड पार्ट में हमसे कहा गया अगर हम लेते हैं one point two KG of sugar. ठीक है स्टूडेंट्स, तो हम टेबल की मदद से इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। तो सबसे पहले जो गिवन इंफॉर्मेशन है उसको यूज करते हैं। एक तो हमें नंबर ऑफ क्रिस्टल्स गिवन है और एक शुगर दे रखी है केजी में। नंबर ऑफ क्रिस्टल्स है nine into ten to the power six. अगर शुगर इन केजी टू होता है, यानी अगर टू केजी शुगर है तो उसमें नंबर ऑफ क्रिस्टल्स क्या होंगे, nine into ten to the power six. इसके बाद फर्स्ट क्वेश्चन के हिसाब से चलते हैं। फाइव केजी अगर शुगर होगी तो हमें बताने हैं नंबर ऑफ क्रिस्टल्स कितने होंगे। यही तो यहां पर कहा गया था, how many sugar crystals are there in, अगर हम फाइव केजी शुगर लेते हैं तो अगर ये टू केजी शुगर की जगह हम फाइव केजी शुगर लेते हैं, फाइव किलोग्राम शुगर, तब उसमें नंबर ऑफ क्रिस्टल्स कितने होंगे, उसे हमने लेट कर लिया एक्स टू। और उसके बाद सेकंड पार्ट में हमसे कहा गया है कि अगर टू केजी की जगह one point two KG of sugar लिया जाए तब नंबर ऑफ क्रिस्टल्स कितने होंगे। तो अब हमने शुगर इन केजी कितना लिया, वन पॉइंट टू केजी। इसमें हमें बताना है नंबर ऑफ क्रिस्टल्स कितने होंगे, तो इसको हमने लेट कर लिया एक्स थ्री। तो हमें एक्स टू फाइंड आउट करना है और एक्स थ्री फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले केस में देखते हैं कि पहले तो शुगर था टू केजी, ठीक है, और उसके अंदर नंबर ऑफ क्रिस्टल्स थे students nine into ten to the power six. जब ये शुगर टू केजी से बढ़कर फाइव केजी होगा तो ऑब्वियस सी बात है कि उसके जो नंबर ऑफ क्रिस्टल्स है वो भी बढ़ जाएंगे। पहले आप दो किलोग्राम शुगर में नंबर ऑफ क्रिस्टल्स देख रहे थे, जब आप दो किलोग्राम की बजाय पाँच किलोग्राम शुगर लेते हैं तो उसमें नंबर ऑफ़ क्रिस्टल्स भी बढ़ जाते हैं। दूसरे केस में भी यही होगा कि जब आप टू केजी शुगर की बजाय 1.2 केजी शुगर लेते हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि आपकी जो शुगर है वो कम हो रही है केजी में तो नंबर ऑफ़ क्रिस्टल्स भी कम हो जाएँगे। यानी एक बार अगर शुगर इन केजी बढ़ रही है तो नंबर ऑफ़ क्रिस्टल्स भी बढ़ रहे हैं, और शुगर इन केजी अगर कम हो रही है तो नंबर ऑफ़ क्रिस्टल्स भी कम हो रहे हैं। इसका मतलब ये कौन सा प्रोपोर्शन हुआ? Direct proportion. तो यहाँ पर हम Direct प्रोपोर्शन का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। X1 one upon Y one is equal to X two upon Y two. अब हम फ़र्स्ट पार्ट को पहले सोल्व कर रहे हैं स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर x1 की जगह हमें क्या गिवन था? Nine into ten to the power six. तो x1 की जगह हमने ये वैल्यू रखी अपॉन y1। Y1 की जगह क्या है? ये टू, ये टू यहाँ रखा, इज इक्वल टू का sign as it is. X two, ये x2 की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, ये x2 as it is रखा। Y2 की जगह यहाँ क्या है? ये फाइव आया। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है x2 की, तो ये फाइव यहाँ डिवाइड में है तो इधर आके क्रॉस मल्टीप्लाई होगा और न्यूमरेटर में इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है, तो ये x2 तो अपनी जगह पर रहा, फाइव इधर आके इसके साथ न्यूमरेटर के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, nine multiply by ten to the power six as it is, ये फाइव इधर आके इनके साथ मल्टीप्लाई में आ गया, अपॉन में ये टू एज इट इज है। अब ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट्स कि नाइन मल्टीप्लाई बाय फाइव करेंगे तो फोर्टी फाइव आता है, into ten to the power six as it is है, अपॉन में टू भी एज इट इज है, is equal to X two, ये तो हमें फाइंड आउट करना है। अब इस 45 को अगर हम टू से डिवाइड करते हैं तो देखिए कैसे होगा, टू वन दा टू, टू टू दा फोर, बचा क्या फाइव, टू टू दा फोर, फाइव में से फोर गया वन। अब देखिए वन तो टू से कट नहीं सकता तो यहाँ डेसिमल लगेगा, डेसिमल लगेगा तो वन, वन के आगे एक जीरो आ जाएगी तो वो टेन बन जाएगा, टू फाइव द टेन, यानी कि अगर आप 45 को 2 से डिवाइड करें तो 22.5 आता है। आप इसको स्टूडेंट्स इस तरीके से भी डिवाइड करके देख सकते हैं कि अगर आप 45 को 2 से डिवाइड करते हैं तो 2 टू द, यहाँ पर 4 आया, 4 से 4 कैंसिल आउट हुआ, 5 बचा, ये 5 नीचे आ गया, 2 टू द फोर, फाइव में से 4 गया 1। अब यहाँ पर डेसिमल लगेगा, यहाँ 0 आएगा और टू फाइव द टेन, देखिए क्या आंसर आ रहा है 22.5। तो 45 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 22.5 आएगा, ये 22.5 यहाँ as it is, multiply by ten to the power six भी यहाँ as it is, is equal to X two भी यहाँ से हमने एज इट इज यहाँ पर लिख दिया। अब देखिए यहाँ पर ये 22.5 है, अब हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करेंगे स्टूडेंट्स। जो आपका डेसिमल होता है स्टैंडर्ड फॉर्म में, जब बहुत छोटे नंबर हो या बहुत बड़े नंबर हो, जैसे कि 5 केजी शुगर में कितने क्रिस्टल्स हो सकते हैं, गिनने में भी बहुत समय लगेगा, शायद हजारों लाखों की संख्या में होंगे। तो जो बहुत बड़ी संख्या के नंबर होते हैं उसमें हम स्टैंडर्ड फॉर्म यूज करते हैं। तो उसमें क्या कहा जाता है कि आपका जो डेसिमल है वो हमेशा लेफ्ट साइड से जो पहला नेचुरल नंबर होता है उसके बाद होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर देखिए 22.5 है, ये हम आपको बताते हैं कि जैसे 22.5 लिखा, हमें ये डेसिमल एक नंबर इस साइड खिसकाना होगा, तभी ये कहा आएगा? पहले नेचुरल नंबर्स के बाद, लेफ्ट साइड से जो पहला नेचुरल नंबर था देखिए उसके बाद आ गया। अब ये डेसिमल कितना नंबर खिसका इधर, एक नंबर इधर आया। तो अगर हम राइट से, देखिए राइट से हम लेफ्ट जा रहे हैं, जब हम राइट से लेफ्ट जाते हैं तो हम मल्टीप्लाई करते हैं टेन से, जब हम ये डेसिमल को यहाँ पर शिफ्ट करते हैं मल्टीप्लाई बाय टेन। अब देखिए कितना नंबर, कितना डिजिट इधर आए, एक डिजिट आए, क्योंकि एक डिजिट आए तो यहाँ पर पावर आ जाएगी वन। एक बात आपने और भी याद रखनी है कि अगर ये राइट से लेफ्ट में जाता है तो पावर पॉजिटिव होती है, अगर ये लेफ्ट से राइट में जाए तब पावर नेगेटिव आती है। ठीक है स्टूडेंट्स, मान लीजिए कि ये डेसिमल यहाँ पर एक नंबर के बजाय हमें दो नंबर शिफ्ट करना होता, ये डेसिमल यहाँ होता एक और एक दो, अगर हमें दो नंबर इधर का शिफ्ट करना होता तब हम टेन की पावर टू रखते। राइट से लेफ्ट में जा रहा है पावर पॉजिटिव, एक डिजिट आगे गया इसलिए वन यहाँ पर लिखा गया, और टेन की पावर वन का मतलब तो वन ही होता है। अब यहाँ पर देखिए ये डेसिमल यहाँ से इधर आएगा पहले नेचुरल नंबर के बाद two point two five as it is multiply by, अब क्योंकि एक ही डिजिट आगे गया था हमारा डेसिमल तो मल्टीप्लाई बाय टेन और ऊपर पावर हमने पॉजिटिव वन रखी है क्योंकि राइट से लेफ्ट गया है तो पॉजिटिव, और एक डिजिट इस साइड गया है लेफ्ट की तरफ तो इसलिए वन, दो डिजिट इधर जाता तो पावर टू आ जाती। Two point two five into ten to the power one, जिसको हम टेन भी कह सकते हैं क्योंकि पावर वन का तो कोई मतलब इस तरीके से है ही नहीं कि हमें ज्यादा सोचना पड़े। टेन की पावर वन यानी कि ten into ten to the power six यहाँ पर एज इट इज है, is equal to X two. X two की वैल्यू तो हमें फाइंड आउट करनी है क्योंकि एक्स टू ही हमें नंबर ऑफ क्रिस्टल्स देगा जो कि फाइव के जी शुगर में होंगे। और देखिए two point two five as it is multiply by, देखिए ये दोनों नंबर्स आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं और बेस क्या है, बेस सेम है। जब दो नंबर्स मल्टीप्लाई हो और उनके बेस सेम हो तो पावर्स ऐड हो जाती है, तो टेन एज इट इज आया, दोनों की पावर प्लस कीजिए, one plus six seven is equal to X two. देखिए हमें एक्स टू की ये वैल्यू मिल चुकी है और एक्स टू क्या था स्टूडेंट्स, नंबर ऑफ क्रिस्टल्स था जब शुगर कितनी थी फाइव के जी। तो हम यहां पर लिख सकते हैं Hence, number of crystals in 5 kg sugar are 2.25 into 10 to the power 7. यानी अगर 5 kg sugar ली जाए तो उसमें नंबर ऑफ क्रिस्टल्स होंगे 2.25 into 10 to the power 7. अब हम इसका सेकेंड पार्ट सॉल्व करेंगे स्टूडेंट्स। तो सेकेंड पार्ट में हमसे कहा गया था कि अगर शुगर 1.2 केजी ली जाए तब नंबर ऑफ क्रिस्टल्स कितने हैं। देखिए सबसे पहले तो 2 केजी शुगर थी, उसमें नंबर ऑफ क्रिस्टल्स है 9 into ten to the power six. अब शुगर कम कर दी गई है, शुगर 2 केजी से हो गई 1.2 केजी, तो उस केस में नंबर ऑफ क्रिस्टल्स हमें पता करने हैं। तो इस केस में हमने इसको नंबर ऑफ क्रिस्टल्स को माना एक्स थ्री, इसको लेट कर लिया एक्स थ्री, यानी अगर 1.2 केजी शुगर होगी तो उसमें जो नंबर ऑफ क्रिस्टल्स होंगे उसे हमने एक्स थ्री मान लिया है। अब हमें पता है कि ये Direct प्रोपोर्शन है क्योंकि नम, क्योंकि अगर शुगर कम हो रही है, शुगर केजी में कम हो रही है तो उसके नंबर ऑफ क्रिस्टल्स भी कम होंगे। एक चीज कम होने से जब दूसरी चीज में भी कमी आए तो ये Direct प्रोपोर्शन है। तो Direct प्रोपोर्शन का फॉर्मूला यूज करेंगे students, X one upon Y one is equal to X three upon Y three. X one की जगह nine into ten to the power six upon Y one की जगह ये टू आ गया, is equal to as it is. X three की जगह ये हमें फाइंड आउट करना है एक्स थ्री, और अपॉन में वाई थ्री, वाई थ्री की जगह वन पॉइंट टू। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए ये वन पॉइंट टू यहाँ डिवाइड में इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई न्यूमरेटर के साथ, तो nine into ten to the power six अपनी जगह पर एज इट इज, ये वन पॉइंट टू यहाँ आकर इसके साथ क्रॉस मल्टीप्लाई हुआ, multiply by one point two divided by two as it is है, इज इक्वल टू यहां से बचा एक्स थ्री, ये तो हमें फाइंड आउट करना है। अब देखिए nine as it is into ten to the power six as it is multiply by, यहां पर हमने ये डेसिमल हटा दिया, जो ये ट्वेल्व डेसिमल हटने से वन पॉइंट टू की जगह क्या आ गया ट्वेल्व। राइट से देखिए कितने डिजिट के बाद डेसिमल था, एक डिजिट के बाद, तो नीचे टेन आ जाएगा। अगर दो डिजिट के बाद डेसिमल हो तो हंड्रेड आता है, एक डिजिट के बाद है तो टेन आ गया, तो नीचे वाला ये जो डिनोमिनेटर में टू था ये एज इट इज, डेसिमल हटने का ये टेन नीचे आ गया। अब ये ट्वेल्व इज टू से डिवाइड किया जा सकता है, टू वन द टू, टू सिक्स द ट्वेल्व। हमने इसको एज इट इज यहां पर नोट किया फिर से, nine as it is into ten to the power six as it is into ये वाला सिक्स आ गया, अपॉन में क्या बचा, ये टू तो कट चुका है, ये टेन बचा, is equal to X three हमें फाइंड आउट करना है। अब नाइन सिक्स था फिफ्टी फोर, ठीक है students, into ten to the power six as it is upon ten is equal to X three भी एज इट इज। अब स्टूडेंट्स इस 54 को भी हम स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है। देखिए 54 यहां पर डेसिमल कहाँ है, जब कहीं डेसिमल नहीं दिखता तो डेसिमल यहाँ लास्ट में होता है। अब हमें इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करना है तो ये डेसिमल को हमें लेफ्ट की तरफ से जो पहला डिजिट है उसके आगे लगाना होगा। तो ये डेसिमल यहां से यहां आएगा, यहां से इसको यहां लाएंगे तो ये क्या बन जाएगा 5.4, और कितने डिजिट इधर आया, एक डिजिट इधर आया, तो मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर 1। अगर दो डिजिट इधर आता तो पावर में 2 आ जाता, और राइट से लेफ्ट में आ रहा है तो पावर पॉजिटिव होगी। अगर किसी केस में हमें लेफ्ट से राइट में लेकर जाना पड़े तो पावर नेगेटिव आती है। ये भी चीजें आप ध्यान में रखिएगा। अब ये 54 into ten to the power six upon ten is equal to X three, ये हमारे पास था। इस 54 को हम स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज कर रहे हैं। डेसिमल 54 के बाद था तो इसको यहां ला रहे हैं। देखिए क्या बन गया 5.4 इंटू डेसिमल एक नंबर इधर आया तो पावर 1, 10 की पावर 1। जब भी आप स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करते हैं, जैसे 54 को 5.4 में आपने चेंज किया तो यहां पर इंटू 10 जरूर करना है, और जितने भी डिजिट डेसिमल को आप शिफ्ट कर रहे थे उतनी ही यहां पर पावर आ जाएगी। मल्टीप्लाई बाय ये 10 की पावर 6 एज इट इज है, अपॉन में 10 भी as it is, is equal to X three. अब देखिए 5.4 as it is multiply by यहां पर ये 10 और 10 आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, जब बेस सेम हो और मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो पावर प्लस हो जाती है, 10 एज इट इज, और यहां पर जो पावर होंगी उसको हमें तो स्टूडेंट्स अगर आप चाहें तो ये पावर्स प्लस करके भी इस क्वेश्चन को आगे सोल्व कर सकते हैं। यहाँ लेकिन हमने थोड़ा इजी मेथड लिया। देखिए टेन की पावर वन यानी टेन है और नीचे भी टेन है, तो ये टेन से हम टेन को काट भी सकते हैं। आप चाहते तो पहले इनको मल्टीप्लाई कर सकते थे तो टेन की पावर सेवन आ जाता और उसके बाद अपोन में भी टेन था, तब भी अगर आप सोल्व करते तो आंसर यही आता। यहाँ पर हमने इस टेन से इस टेन को डिवाइड कर दिया, काट दिया। 5.4 as it is multiply by 10 to the power 6, ये भी as it is is equal to x three. ये हमें एक्स थ्री की वैल्यू यहाँ पर मिल चुकी है। और एक्स थ्री क्या था कि जब शुगर 1.2 केजी है तो नंबर ऑफ क्रिस्टल्स यहाँ पर हमने लेट किया था एक्स थ्री, तो हमें पता चल गया कि अगर 1.2 केजी शुगर होगी तो नंबर ऑफ क्रिस्टल्स होंगे 5.4 point four into ten to the power six. तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं hence number of crystals in 1.2 kg of sugar are 5.4 into 10 to the power 6. तो एट्थ क्वेश्चन में हमसे कहा गया है Rashmi has a road map with a scale of 1 centimetre representing 18 kilometre. She drives on a road for 72 kilometre. What would be her distance covered in map? तो यहाँ पर हमसे यह कहा गया स्टूडेंट्स कि रश्मि के पास एक रोड मैप है, ठीक है, उसके पास एक नक्शा है, एक रोड मैप है with a scale of 1 centimetre representing 18 kilometre. यानी कि अगर रोड मैप में अगर डिस्टेंस 1 सेंटीमीटर लिया जाए तो रियलिटी में ऑन रोड उसका जो डिस्टेंस होगा वो कितना होगा, 18 किलोमीटर। यानी कि अगर आप मैप में 1 सेंटीमीटर अपना डिस्टेंस ऐसे चेंज करते हैं तो ऑन रोड आपको उसके लिए कितना करना होगा, 18 किलोमीटर। ठीक है, या आप ये भी कह सकते हैं कि अगर आप रोड पे 18 किलोमीटर चलते हैं तो मैप में कितना डिस्टेंस कवर होगा, 1 centimetre. She drives on a road for 72 kilometre. Road पर वो कितना आगे ट्रेवल करती है, कितना ड्राइव करती है, यानी गाड़ी चलाकर उसने डिस्टेंस कवर किया 72 किलोमीटर यानी 72 kilometre. What would be her distance covered in map? तो हमें बताना है कि अगर 72 किलोमीटर, अगर 72 किलोमीटर वो रोड पर चली है, बाय उसने ड्राइव किया है गाड़ी, तो मैप में कितना डिस्टेंस कवर हुआ होगा। देखिए रोड पर अगर 18 किलोमीटर चले तो मैप में 1 सेंटीमीटर का डिस्टेंस कवर होता है। रोड पर अगर 72 किलोमीटर चली है तो कितना डिस्टेंस कवर होगा मैप में, ये हमें निकालना है। तो देखिए यहाँ हमने एक टेबल क्रिएट करी है। डिस्टेंस इन मैप, मैप में जो डिस्टेंस है वो सेंटीमीटर में है, एक्चुअल डिस्टेंस जो है वो किलोमीटर में है। तो जब मैप में 1 सेंटीमीटर का डिस्टेंस होता है तो एक्चुअल डिस्टेंस है 18 किलोमीटर। या हम ये भी कह सकते हैं कि अगर एक्चुअली में वो 18 किलोमीटर ड्राइव करती है गाड़ी रास्ते पे, रोड पे, तो मैप में 1 सेंटीमीटर का डिस्टेंस कवर होता है। फिर उन्होंने हमसे कहा कि अगर वो 72 किलोमीटर ड्राइव करे, 72 किलोमीटर का रास्ता तय करे, तो मैप में कितना डिस्टेंस कवर होगा, तो ये हमें निकालना है। इसे हमने नाम दे दिया एक्स टू, ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू है। अब देखिए स्टूडेंट्स, ये जो है ये एक डायरेक्शन, Direct प्रोपोर्शन है। क्यों? क्योंकि जब 18 किलोमीटर का डिस्टेंस था ऑन रोड रियलिटी में तो मैप में कितना डिस्टेंस था? एक सेंटीमीटर। जब ये डिस्टेंस बढ़ गया, यानी कि एक्चुअल डिस्टेंस 18 से 72 हो गया, तो मैप का डिस्टेंस भी तो बढ़ेगा। यानी एक चीज बढ़ रही है तो दूसरी चीज भी बढ़ रही है, तो कौन सा प्रोपोर्शन हुआ? Direct proportion. और Direct प्रोपोर्शन का क्या फॉर्मूला होता है? X one upon Y one is equal to X two upon Y two. तो एक्स वन की जगह ये वन आएगा, वाई वन की जगह ये एटीन आया, is equal to X two तो हमें निकालना है, तो ये X two as it is, Y two की जगह ये सेवेंटी टू। अब हमें क्या निकालना था? एक्स टू। तो ये सेवेंटी टू इधर आके क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा वन के साथ, सेवेंटी टू इधर आया, वन से मल्टीप्लाई हुआ, सेवेंटी टू वन दा सेवेंटी टू अपॉन में एटीन। अब अगर आप डिवाइड करेंगे स्टूडेंट्स, तो अगर आप 72 को 18 से डिवाइड करें तो 18 के टेबल में 4 पे 72 आता है, 18 फोर था 72, ठीक है। तो x2 की वैल्यू क्या आ गई? 4। यानी कि अगर 72 किलोमीटर एक्चुअल डिस्टेंस होगा रोड पे, तो मैप में कितना डिस्टेंस कवर होगा? 4। तो हम फाइनली लिख सकते हैं hence distance covered in map is 4 centimetre, क्योंकि जो मैप का डिस्टेंस था वो सेंटीमीटर में था। तो नाइन्थ क्वेश्चन में हमसे कहा गया है a 5 meter 60 centimeter high vertical pole casts a shadow 3 meter 20 centimeter. Find at the same time. देखिए, सबसे पहले हमसे यह कहा गया है कि एक 5 मीटर 60 सेंटीमीटर हाई, यानी ऐसे हाइट है, एक पोल है, पोल यानी कि एक खंबा हुआ। देखिए, मान लीजिए कि ये ऐसे एक पोल है, ठीक है, ये एक पोल है जिसकी हाइट कितनी गिवन है? 5 metre 60 centimetre, cast a shadow 3 metre 20 centimetre long, और इसकी एक परछाई बनती है जमीन पे। तो देखिए ये इसकी परछाई बनेगी ऐसे, यानी कि अगर ये पोल 5 मीटर 60 सेंटीमीटर का है तो ये जो इसकी शेडो बनेगी, ये शेडो ये बनेगी 3 मीटर 20 सेंटीमीटर। और फिर वो कह रहे हैं find at the same time. अब हमें दो क्वेश्चन दिए गए स्टूडेंट्स इसमें कि अगर the length of the shadow cast by another pole 10 metre 50 centimetre high, यानी कि हमें फाइंड करनी है लेंथ ऑफ शेडो, शेडो की लेंथ फाइंड करनी है किसी दूसरे पोल की, अगर उस पोल की लेंथ कितनी, हाइट कितनी हुई 10 मीटर 50 सेंटीमीटर। देखिए जो पहला पोल दिया गया था उसकी हाइट थी 5 मीटर 60 सेंटीमीटर और उससे जो शेडो बन रही थी वो थी 3 मीटर 20 सेंटीमीटर। अब हमसे कहा गया इसी को यूज करना है और पता करना है कि अगर 10 मीटर और 50 सेंटीमीटर हाइट वाला कोई पोल है, यानी हाइट पहले से बढ़ गई, तो शेडो कितनी निकलेगी। ठीक है, एक पार्ट तो ये हुआ, और सेकंड पार्ट है कि हाइट ऑफ पोल पता करनी है अगर उसके द्वारा कास्ट की जा रही है शेडो, यानी उस पोल के द्वारा अगर शेडो बनाई जा रही है 5 मीटर लॉन्ग। तो हमारे पास दो क्वेश्चन है, हम एक एक करके इनको सोल्व करते हैं। देखिए हमने एक टेबल तैयार किया यहाँ पर, इससे हमें ये क्वेश्चन सोल्व करना इजी हो जाएगा।
Length of pole in metre, देखिए जो लेंथ ऑफ पोल है ये और कुछ नहीं है बल्कि हाइट ही है। किसकी हाइट है? पोल की। आप चाहे तो लेंथ ऑफ पोल भी लिख सकते हैं और हाइट ऑफ पोल भी लिख सकते हैं, दोनों का यहाँ एक ही मतलब रहेगा। ठीक है, ये मीटर में गिवन थी। और उसके अलावा लेंथ ऑफ शेडो भी है हमारे पास क्वेश्चन में, वो भी हमें मीटर में गिवन है। तो सबसे पहले गिवन था 5 मीटर 60 सेंटीमीटर हाइट है पोल की। देखिए 5 मीटर 60 सेंटीमीटर, 5 मीटर, यहां हम आपको समझाना चाहेंगे, ये चीज ध्यान से देखिएगा। 5 मीटर 60 सेंटीमीटर, इसको अगर आप पूरी तरह से मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो आप इसको 5.60 मीटर रख सकते हैं, यानी 5.60 मीटर और 5 मीटर 60 सेंटीमीटर एक ही चीज है। क्योंकि हम क्वेश्चन मीटर में सॉल्व कर रहे हैं तो इसको हम क्या लिखेंगे, 5 मीटर 60 सेंटीमीटर को 5.60 मीटर। ठीक है, जब हाइट, पोल की हाइट अगर 5.60 मीटर थी तो शेडो कितनी लंबी बन रही थी, 3.20 मीटर। देखिए गिवन था 3 मीटर 20 सेंटीमीटर, तो 3 मीटर 20 सेंटीमीटर को आप 3.20 मीटर लिख सकते हैं। ठीक है, ये वैल्यूज हमें गिवन है, तो ये तो x1 और y1 के लिए यूज हो जाएंगी। अब अगला सिनेरियो ये था कि हमें कहा गया था कि एक दूसरा पोल है जिसकी हाइट कितनी है, 10 मीटर 50 सेंटीमीटर। तो हमने लेंथ ऑफ पोल, देखिए लेंथ ऑफ पोल या हाइट ऑफ पोल, तो उसमें हमने लिखा 10 मीटर 50 सेंटीमीटर को 10.50 मीटर। ठीक है, इस केस में हमें इसकी शेडो की लेंथ बतानी है, तो वो y2 हो गई। ठीक है, उसके बाद अगले पार्ट में उनसे, उन्होंने हमसे कहा था कि शेडो बन रही है 5 मीटर, तो देखिए शेडो की लेंथ क्या रखी, 5 मीटर। इस केस में हमें हाइट ऑफ पोल यानी ये x3 निकालना है। हम आपको फिर से बता दें स्टूडेंट्स, यहां पर आप लेंथ ऑफ पोल भी लिख सकते हैं और अगर आप चाहें तो यहां पर हाइट ऑफ पोल भी लिख सकते हैं। तो पहला पार्ट किस तरीके से अब सॉल्व होगा, देखिए अगर हाइट ऑफ पोल या लेंथ ऑफ पोल 5.60 मीटर से 10.50 मीटर होती है, यानी हाइट ऑफ पोल बढ़ गई तो शेडो की लेंथ भी बढ़ जाएगी। एक चीज बढ़ रही है तो दूसरी चीज भी बढ़ रही है, इसका मतलब ये क्या है, Direct प्रोपोर्शन। तो Direct प्रोपोर्शन का फॉर्मूला होता है students, x one upon y one is equal to x two upon y two. X one की वैल्यू 5.60 ये रखी, वाई वन की वैल्यू 3.20 ये यहां पर रखी, is equal to x two, x two की वैल्यू थी 10.50 वो रखा, वाई टू जो हमें निकालना है वो यहां एज इट इज है। <clears throat> इसके बाद हमें वाई टू की वैल्यू निकालनी थी, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके हम यहां ले आएंगे। वाई टू यहां पर आ गया, ये पूरा पार्ट क्रॉस मल्टीप्लाई इस तरफ हो जाएगा। 5.60 यहां मल्टीप्लाई में था, इधर आके देखिए डिवाइड में आ गया। 3.20 यहां पर डिवाइड में था, इस साइड आकर मल्टीप्लाई में आ गया। अब देखते हैं स्टूडेंट्स इसकी कैलकुलेशन कैसे होगी, इसको ध्यान से देखिएगा।
यहाँ से हमने डेसिमल हटाया, हमने सारे डेसिमल रिमूव कर दिए ताकि आपके लिए कैलकुलेशन इजी बन सके। यहाँ से डेसिमल हटाया, राइट से देखिए दो डिजिट के बाद डेसिमल था तो ये डेसिमल हटने से 1050 हो गया, दो डिजिट के बाद डेसिमल था तो नीचे 100 आ गया। मल्टीप्लाई, दो डिजिट के बाद डेसिमल था, नीचे 100 आया, नीचे से भी तो डेसिमल हटा, यहाँ भी दो डिजिट के बाद डेसिमल था, ऊपर 100 आ गया। जब ऊपर से डेसिमल हटाते हैं तो नीचे 100 आता है, नीचे से डेसिमल हटाते हैं तो ऊपर ऊपर की तरफ आपके जीरोस आते हैं, ठीक है। मान लीजिए यहाँ एक डिजिट के बाद डेसिमल होता तो नीचे 10 आता, तो ये आप ध्यान रखिएगा कितने डिजिट के बाद डेसिमल है। अब यहाँ पर इन दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, इस जीरो से ये जीरो कट जाएगी, यहाँ पर देखिए इस जीरो से ये जीरो कैंसिल आउट हो जाएगी, यहाँ पर 105 अपॉन 10 बचा, मल्टीप्लाई बाय यहाँ से 32 अपॉन में 56 बचा। अब देखते हैं स्टूडेंट्स इसकी आगे की कैलकुलेशन कैसे होगी। देखिए ये दोनों नंबर 7 से कट जाएँगे, सेवन एट दा फिफ्टी सिक्स और ये देखिए सेवन वन दा सेवन, टेन था यहाँ पर, तो ये टेन में से सेवन गया three, three and five thirty five, तो सेवन फाइव दा थर्टी फाइव। अब देखिए ये भी कट सकता है, एट वन दा एट, एट फोर दा thirty two, fifteen into four, fifteen into four क्या होता है स्टूडेंट सिक्सटी, अपॉन में टेन एज इट इज, तो ये जीरो से जीरो कट गई। तो कैलकुलेशन अब ध्यान रखिए, इतना इस तरीके से कैलकुलेट कीजिए कि वो आपके लिए इजी बन जाए। तो हमने बहुत इजी मेथड से आपको कैलकुलेट करके दिखाया है। यहाँ पर क्या बचा, वाई टू की वैल्यू आ गई सिक्स, क्योंकि अपॉन में वन का तो कोई मतलब ही नहीं है अब। तो हम यहाँ पर देखिए ये कह सकते हैं कि जब लेंथ ऑफ पोल या हाइट ऑफ पोल 10.50 मीटर थी तो उस केस में आपकी जो शेडो बनेगी उस पोल की वो कितनी होगी, वो y2 था और y2 की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स, यानी hence length of shadow is six metre, length of shadow 6 metre रहेगी when length of pole या height of pole is 10.50 metre. जब पोल की हाइट 10.50 मीटर है तो उसके द्वारा बनाई गई लेंथ ऑफ शेडो होगी 6 मीटर। तो ये इस क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट सोल्व हो गया स्टूडेंट्स। अब हम इसका सेकंड पार्ट करेंगे। सेकंड पार्ट में हमसे कहा गया था कि हाइट ऑफ पोल पता करनी है और कास्ट जो शेडो होती है यानी शेडो जो बन रही है वो 5 मीटर लॉन्ग है। देखिए हम इसी टेबल को इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ पर x1 और y1 हम इसी को इस्तेमाल करेंगे। और यहाँ पर देखिए x2 और y2 हम ऑलरेडी यूज कर चुके हैं, तो इसको हमने, ये सिर्फ एक नेमिंग होती है स्टूडेंट्स, तो इसको हमने x3 नाम दे दिया जो फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर हमसे कहा गया कि अब जो शेडो बन रही है वो 5 मीटर है, पहले शेडो कितनी थी 3.20 मीटर। शेडो अगर बढ़ गई है, शेडो की लेंथ बढ़ गई है, तो लेंथ ऑफ पोल कहिए या हाइट ऑफ पोल कहिए वो भी तो बढ़ेगी, यानी ये Direct प्रोपोर्शन है। तो Direct प्रोपोर्शन का फॉर्मूला लगाते हैं, x one upon y one is equal to, होता तो x two upon y two है, लेकिन इस क्वेश्चन में x two upon y two already हम यूज कर चुके हैं, तो इसको हम एक्स थ्री और वाई थ्री यूज कर रहे हैं।
X three upon Y three. तो एक्स वन की वैल्यू 5.60 यहाँ आ गई, वाई वन की वैल्यू 3.20 यहाँ आ गई, is equal to X three हमें ये निकालना है। एक्स थ्री और कुछ नहीं है बल्कि हाइट ऑफ पोल होगी किस केस में, जब शेडो की जो शेडो बन रही है वो 5 मीटर है उस केस में। तो एक्स थ्री हमें निकालना है, वो एज इट इज है। वाई थ्री की वैल्यू ये रही 5 यानी 5। अब हमें एक्स थ्री निकालना है, ये यहाँ पर एज इट इज 5 यहाँ आकर 5.60 के साथ क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा। यहाँ डिवाइड में था, इधर मल्टीप्लाई में आ गया। अब देखिए कैलकुलेशन कैसे होगी। हमने यहाँ पर डेसिमल हटा दिए, ये हो गया 560, नीचे है 320। जब ऊपर से डेसिमल हटा, दो डिजिट के बाद डेसिमल था, नीचे डबल जीरो आ गई, ये 100 हो गया। नीचे से डेसिमल हटा, नीचे भी दो डिजिट के बाद डेसिमल था, ऊपर 100 आ गया। ये दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएँगी। अब देखिए यहाँ से इस एक जीरो से भी ये एक जीरो कट जाएगी। यहां से बचा 56 अपॉन 32 मल्टीप्लाई बाय ये 5। ठीक है स्टूडेंट्स, ये 5 यहाँ पर यही जो कॉन्टिन्यूशन में चल रहा है वही आ गया है। ठीक है, अब देखते हैं इसकी कैलकुलेशन अब किस तरीके से होगी। अगर आप इसको सोल्व करें तो ध्यान से देखिएगा, ये यहाँ दोनों नंबर किससे कट रहे हैं, ये दोनों नंबर आप कैसे काट सकते हैं, 8 से काट सकते हैं। देखिए एट फोर दा थर्टी टू और एट सेवन दा फिफ्टी सिक्स और सेवन इंटू फाइव कितना हो जाएगा थर्टी फाइव, अपॉन में बचा 4। अब इस 35 को 4 से डिवाइड करना है, वो हमने यहाँ पर आपको करके दिखाया। देखिए 35 डिवाइडेड बाय 4, फोर एट दा थर्टी टू, बचा कितना 3। अब ये 3 इससे छोटा हो गया तो डेसिमल लगा, 0 आ गया। फोर सेवन दा ट्वेंटी एट, बचा कितना 2, डेसिमल तो लगा ही हुआ है, उसका 0 आ गया। फोर फाइव दा ट्वेंटी, पूरा कट गया, यानी कि एक्स थ्री की वैल्यू आ गई 8.75। देखिए यहाँ पर आपका जो आंसर रहेगा वो एक्स थ्री की वैल्यू आ चुकी है। इसका मतलब जब 5 मीटर शेडो होगी तो हाइट ऑफ पोल कितनी या लेंथ ऑफ पोल कितनी होगी, वो होगी स्टूडेंट्स 8.75 मीटर। तो हम यहां लिख सकते हैं hence the length of the pole is या height of the pole is 8.75 metre when length of shadow is 5 metre. जब लेंथ ऑफ शेडो 5 मीटर है तो हाइट ऑफ पोल या लेंथ ऑफ पोल 8.75 मीटर है। आप इसको 8 मीटर 75 सेंटीमीटर भी बोल सकते हैं। 8.75 मीटर या 8 मीटर 75 सेंटीमीटर एक ही चीज होती है। तो 10th क्वेश्चन में हमसे कहा गया है a loaded truck travels 14 kilometre in 25 minutes. Loaded truck यानी भरा हुआ ट्रक, उस ट्रक में सामान भरा हुआ है, ट्रेवल्स 14 किलोमीटर इन 25 मिनट्स, 25 मिनट में 14 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करता है, यानी 25 मिनट्स में 14 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर लेता है। आगे है if the speed remains the same, अगर स्पीड सेम रहती है How far can it travel in five hours तो फाइव आवर्स में वो कितना डिस्टेंस कवर करेगा? देखिए, सीधी सी बात है 25 मिनट में 14 किलोमीटर कवर करता है फाइव आवर्स में कितना डिस्टेंस कवर करेगा, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो हमने यहाँ पर ये टेबल बनाई है और इसमें हम देखिए क्या लिखा है। डिस्टेंस ट्रेवल्ड किलोमीटर में लिया और टाइम हमें क्योंकि फाइव आवर्स में पूछा गया है कि कितना फाइव आवर्स में कितना डिस्टेंस कवर होगा तो यहाँ पर टाइम आएगा आवर्स में, ठीक है? तो स्टूडेंट्स हमें कहा गया था कि 25 मिनट्स में 14 किलोमीटर डिस्टेंस कवर होता है। तो टाइम जो 25 मिनट है उसको हमने पहले आवर में कन्वर्ट किया, क्योंकि हम यहाँ टाइम आवर में ले रहे हैं। तो अगर कभी भी आपको टाइम मिनट में गिवन हो स्टूडेंट्स और आपको उसे आवर में कन्वर्ट करना हो तो उसे 60 से डिवाइड कर दीजिए। तो 25 बाय सिक्सटी ये आवर में कन्वर्ट हो गया। देखिए मतलब इसका अभी भी वही है कि 25 मिनट्स में कितना डिस्टेंस कवर हुआ? 14 किलोमीटर। बस उस 25 मिनट्स को हमने आवर में कन्वर्ट करके लिख दिया है। और जब फाइव आवर्स का टाइम लेता है ये ट्रक, यानी फाइव आवर्स तक ट्रेवल करता है तो कितना डिस्टेंस कवर होगा ये हमें निकालना है, यानी हमें x2 निकालना है। ये x1, ये y1, ये x2, ये y2। अब देखिए टाइम 25 मिनट से कितना हो गया? 5 आवर्स, यानी टाइम बढ़ा तो डिस्टेंस भी बढ़ेगा। एक चीज बढ़ रही है और उसके अकॉर्डिंग दूसरी चीज भी बढ़ रही है, तो कौन सा प्रोपोर्शन हुआ? Direct proportion. और Direct प्रोपोर्शन का फॉर्मूला होता है x1 upon y1 is equal to x2 upon y2। x1 की वैल्यू यहाँ पर 14 रखी हमने, ठीक है, y1 की वैल्यू 25 बाय सिक्सटी रखी, ठीक है, क्योंकि हमने इसको आर में कन्वर्ट किया है, is equal to x2 की वैल्यू एज इट इज, ये तो हमें निकालना है, और y2 की वैल्यू 5 रखी। अब ये जो नंबर है 25 बाय सिक्सटी ये अपॉन में है, जब हम इसको ऊपर लेकर जाएँगे स्टूडेंट्स तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, 60 ऊपर मल्टीप्लाई में आ जाएगा और 25 ये डिवीजन में आ जाएगा, ठीक है। तो क्या मिला अब हमें? 14 यहाँ एज इट इज है, मल्टीप्लाई बाय रेसिप्रोकल हुआ 60 ऊपर 25 नीचे, is equal to x two upon five यहाँ पर एज इट इज है। अब क्योंकि हमें x2 की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी तो x2 तो अपनी जगह पर ही है, ये 5 यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई होकर इधर इनके साथ ऊपर आ जाएगा। देखिए ये 14 as it is into sixty as it is, ये 5 इधर क्रॉस मल्टीप्लाई होकर यहाँ आ गया, यहाँ डिवीजन में था, यहाँ मल्टीप्लाई में आ गया, मल्टीप्लाई बाय 5 अपॉन में 25 एज इट इज। अब देखिए किस तरीके से कैलकुलेशन होगा, फाइव वन दा फाइव, फाइव फाइव दा ट्वेंटी फाइव, ये कट गया। अब देखिए फाइव वन दा फाइव और फाइव ट्वेल्व दा सिक्सटी, क्या बचा? फोर्टीन इंटू ट्वेल्व, और यहाँ तो ये वन है तो इस वन का तो कोई मतलब ही नहीं है, तो फोर्टीन इंटू ट्वेल्व अगर आप करेंगे स्टूडेंट्स तो ये इस तरीके से कैलकुलेशन होगा, two four the eight, two one the two, फिर one four the four, one one the one, eight, four and two six, और ये वन, तो ये 14 और 12 को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? 168। तो x2 की वैल्यू क्या आ गई? 168। देखिए x2 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? डिस्टेंस ट्रेवल को, यानी जब 5 आवर्स चलेगा ये ट्रक तो डिस्टेंस कितना ट्रेवल होगा? डिस्टेंस ट्रेवल होगा x2, और x2 की वैल्यू कितनी है? 168। यही हमसे पूछा गया था कि जब 5 घंटे ट्रक चलता है तो कितना डिस्टेंस कवर होता है, तो हम यहां लिखेंगे hence truck travels 168 kilometre इन फाइव आवर्स पाँच घंटे में जो ट्रक है वो 168 किलोमीटर का ट्रेवल करेगा।